Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Cardigan, कोटी, gents half sweater, girls sweater, girlsTop आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए,
फर्स्ट रो में देखिए जो एक्स्ट्रा फंदे हमारे दो, इनको हमने बिना बुने, ये पहला वाला फंदा बिना बुने उतार लेना है, दूसरा फंदा सीधा बुन के उतारेंगे। अब देखिए जैसे मेरे यहाँ पे दो फंदे एक्स्ट्रा हैं तो आपके कितने भी फंदे हो सकते हैं, दस पंद्रह अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से। फिर देखिए धागा आगे करेंगे और देखिए थर्टी फाइव फंदों पे यहाँ पे पैटर्न बना है, यानी कि पैंतीस फंदों पे पैटर्न बना है। तो देखिए पैंतीस फंदों में से ये पहले दो फंदे उल्टे आ गए, फिर धागा पीछे करेंगे और देखिए नेक्स्ट तीन फंदों पे हमने पैटर्न बनाना है, तो एक दो और तीन। तो जो ये तीसरे नंबर का फंदा है आगे के दो फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप कर लेना है। फिर देखिए एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे। अब जो फंदा लेस हुआ है वो जाली के द्वारा यहाँ पे प्लस होगा और नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। तो देखिए तीन फंदों पे पैटर्न आ गया। फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे और देखिए दो फंदे एक साथ बुनेंगे। तो ऐसे सीधी साइड से हमने सिलाई डालनी है और दो का एक कर लेना है। ये दो का एक किया, फिर धागा अपनी साइड, फिर धागे को ऐसे पीछे ले जाएंगे और सिलाई पे रोल करते हुए धागे को आगे लाएंगे और दो फंदे उल्टे बुनेंगे। ये देखिए ये दो फंदे हमने उल्टे बुने, धागा अपनी ही साइड रहेगा और तीन फंदे सीधे बुनेंगे। ये देखिए एक दो और तीन, ये तीन फंदे सीधे बुने। अब नेक्स्ट दो फंदे एक साथ बुनेंगे। तीन दो फंदों को हमने पलटा लेना है। ये दो फंदे हमने एक साथ बुने। तो देखिए दो का एक करेंगे, फिर धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। ये तीन फंदे उल्टे बुने। अब देखिए फिर यहाँ पे सेम प्रोसेस रिपीट होगा ये वाला। तो देखिए धागा पीछे करेंगे और दो फंदे हमने एक साथ बुन लेना है। ये दो का एक कर लेंगे, ये दो का एक किया, फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे। फिर देखिए धागा अपनी साइड, फिर ऐसे पीछे ले जाएंगे और सिलाई पे रोल करते हुए धागे को आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे। दो फंदे उल्टे बुने, फिर देखिए धागा पीछे करेंगे और देखिए यहाँ पे हमने दो फंदे एक साथ बुन लेने। तो देखिए ऐसे सीधी साइड से हमने सिलाई डालनी है और दो का एक कर लेना है। फिर देखिए धागा अपनी साइड, फिर ऐसे ले जाएंगे पीछे और सिलाई पे रोल करते हुए धागे को आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। फिर धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट तीन फंदों पे हमने पैटर्न बनाना है। तो देखिए एक, दो और तीन, तीसरे नंबर का फंदा आगे के दो फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप कर लेंगे। फिर देखिए एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड जाली बनाने के लिए जो फंदा लेस हुआ है वो जाली से यहाँ पे प्लस हो जाएगा और नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये दो एक्स्ट्रा फंदा छोड़ने के बाद यहाँ पे से देखिए जो ये दो उल्टे फंदे हैं यहाँ से और इन दो उल्टे फंदों तक ये हमारे थर्टी फाइव फंदे हैं। इन पे हमारा ये पैटर्न बनना शुरू हो गया है। और देखिए धागा पीछे करेंगे, लास्ट के एक्स्ट्रा फंदे सीधा बुनेंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो, ये पहला फंदा उतारेंगे, दूसरा फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुन लेंगे, फिर धागा अपनी साइड, ये देखिए दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड और देखिए पांच फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। पांच फंदे उल्टे बुने, फिर धागा पीछे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे।
ये देखिए, ये तीन फंदे सीधे बुने। ये फ्रंट साइड से हमारे तीन फंदे जो उल्टे आए हैं, देखिए बैक साइड से सीधे, फिर धागा अपनी साइड पांच फंदे उल्टे। जो पांच फंदे हमारे फ्रंट साइड से सीधे वो बैक साइड से उल्टे आएंगे। फिर धागा पीछे दो फंदे सीधे। अब देखिए फ्रंट साइड से दो फंदे उल्टे हैं तो बैक साइड से सीधे आएंगे। फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे। देखिए जो फंदे सीधे हैं वो बैक साइड से उल्टे आएंगे। फिर धागा पीछे दो फंदे सीधे, ये तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे। फिर धागा पीछे दो फंदे सीधे आ जाएंगे। फिर धागा अपनी साइड और लास्ट के दो फंदे उल्टे आ जाएंगे। तो देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। पूरे पैटर्न में हमने बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए दो फंदे सीधे बुन लेंगे, फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे तीन फंदे सीधे बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा अपने ही साइड रहेगा। और देखिए यहाँ पे दो फंदे हमने एक साथ बुनना है। तो देखिए ये दो फंदे पहले ऐसे पलटा के लेफ्ट नीडल में डालेंगे और देखिए दो का एक कर लेंगे। ये दो का एक किया, फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुने, फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड जाली बनाने के लिए और देखिए यहाँ पे दो फंदे सीधे बुनेंगे। ये दो फंदे सीधे बुने। फिर देखिए नेक्स्ट दो फंदे हमने एक साथ बुन लेने। तो देखिए ऐसे इन फंदों को पलटा लेंगे और लेफ्ट नीडल में डाल देंगे। फिर देखिए दो का एक कर लेंगे, फिर धागा अपनी साइड तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो है। फिर धागा पीछे, फिर दो का एक करेंगे। ये दो का एक कर दिया। फिर देखिए नेक्स्ट दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, फिर देखिए ये नेक्स्ट दो फंदे ऐसे पलटा लेने हैं, धागा अपनी ही साइड रहेगा और दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे तीन फंदे सीधे बुनेंगे। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब बैक साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह बुन के कंप्लीट कर लेना है। फिफ्थ रो में देखिए दो फंदे सीधे बुन लेने हैं, फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे और देखिए फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे दो का एक कर लेंगे, दो का एक किया, फिर धागा अपनी साइड, फिर धागा पीछे ले जाएंगे और सिलाई पे रोल करते हुए आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड और देखिए यहाँ पे एक फंदा सीधा बुनेंगे। एक फंदा सीधा बुनने के बाद ये दो फंदे एक साथ बुन लेने हैं। तीन फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, फिर ये दो फंदे एक साथ, ये दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे सीधे बुन लेंगे, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे और दो का एक कर लेंगे। दो फंदे हमने एक साथ बुन लेने हैं। फिर देखिए धागा अपनी साइड करेंगे और ऐसे पीछे ले जाएंगे और सिलाई पे रोल करते हुए आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे। और देखिए तीन फंदों पे पैटर्न आएगा तो जो तीसरा फंदा है इसको आगे के दो फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप कर लेंगे। फिर देखिए एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड जाली बनाने के लिए और दूसरा फंदा सीधा। फिर देखिए धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, फिर धागा पीछे लास्ट के दो फंदे सीधे बुन लेंगे। तो ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए सिक्स्थ रो, सिक्स्थ रो को हमने सेकंड रो की तरफ बुन के कंप्लीट कर लेना है। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो, अब सेवन्थ रो में देखिए ये दो फंदे सीधे बुन लेंगे, धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, फिर धागा पीछे तीन फंदे सीधे बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे। फिर देखिए ये धागा अपनी ही साइड रहेगा और देखिए दो फंदे एक साथ बुनेंगे। तो ये पहला फंदा ऐसे पलटा लेना है और दो फंदे एक साथ बुनेंगे, तो ये दो का एक हो गया। फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे, ये धागा पीछे तीन फंदे सीधे बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड जाली बनाने के लिए और दो फंदे एक साथ बुनेंगे। ये दो का एक हो गया। फिर धागा अपनी साइड तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। ये देखिए सीधी साइड से हमने सिलाई डालनी है और दो का एक कर लेना है। फिर धागा अपनी साइड तीन फंदे सीधे बुनेंगे। ये तीन फंदे हमने सीधे बुन दिए। फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा अपने ही साइड रहेगा और देखिए यहाँ पे दो फंदे हमने एक साथ बुन लेने। ये दो का एक कर दिया। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे।
तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से एट्थ रो, अब एट्थ रो को हमने सेकंड रो की तरफ बुन के कंप्लीट कर लेना है। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो, अब नाइन्थ रो में देखिए ये एक्स्ट्रा फंदा उतारा, दूसरा फंदा बुन के उतारेंगे सीधा, फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट तीन फंदों पे पैटर्न आएगा, तो देखिए जो तीसरा फंदा है इसको ऐसे राइट नीडल से उठाएंगे और आगे के दो फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप कर लेंगे। फिर देखिए पहला फंदा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड जाली बनाने के लिए और दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुन लेंगे। फिर देखिए धागा पीछे और दो फंदे एक साथ बुनेंगे, ये दो का एक कर लेना है। ये धागा अपनी साइड करेंगे, फिर धागे को पीछे ले जाएंगे और सिलाई पे रोल करते हुए आगे लाएंगे और दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे चार फंदे सीधे बुन लेंगे। फिर देखिए धागा आगे लाएंगे जाली बनाने के लिए और दो फंदे एक साथ बुनेंगे। तो देखिए ये पहला फंदा उतारा और ये दूसरा फंदा, इन दोनों को ऐसे पलटा के लेफ्ट नीडल में डालना है और इनको दो का एक कर लेना है। फिर धागा अपनी साइड एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे और देखिए यहाँ पे दो फंदे एक साथ बुनेंगे, ये दो का एक कर लेना है। फिर धागा अपनी साइड चार फंदे सीधे बुन लेंगे। फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे ये दो का एक कर लेना है। ये दो फंदे हमने एक साथ बुनने हैं।
तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब बैक साइड से देखिए टेंथ रो। अब टेंथ रो को भी हमने सेकंड रो की तरह बुन के कंप्लीट कर लेना है। अब देखिए फ्रंट साइड से इलेवेंथ रो। अब इलेवेंथ रो में देखिए, ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से ट्वेल्थ रो। अब ट्वेल्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह बुन के कंप्लीट करना है।
अब देखिए फ्रंट साइड से थर्टीन रो। अब थर्टीन रो में देखिए ये दो फंदे सीधे बुन दिए, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे। अब तीन फंदों पे पैटर्न आएगा तो देखिए तीसरा फंदा आगे के दो फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, दूसरा फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे, फिर धागा पीछे और देखिए यहाँ पे ये छह फंदे सीधे बुन लेने। ये छह फंदे सीधे बुने। देखिए यहाँ पे फिर जाली नहीं बनेगी, धागा पीछे ही रहेगा। और देखिए जो ये सेंटर का फंदा है इसको भी सीधा बुन लेंगे। फिर देखिए छह फंदे सीधे बुनेंगे, धागा पीछे ही है, ये छह फंदे सीधे बुन लेने। देखिए ये छह फंदे हमने सीधे बुन दिए। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे और देखिए दो का एक कर लेंगे, फिर धागा अपनी साइड, फिर ऐसे पीछे ले जाएंगे और सिलाई पे रोल करते हुए धागे को आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे और तीन फंदों पे पैटर्न आएगा। तो देखिए जो तीसरा फंदा है आगे के दो फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप कर लेंगे। फिर देखिए पहला फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, दूसरा फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर देखिए लास्ट के दो फंदे सीधे बुन लेंगे। फ्रंट साइड से हमारी थर्टीन रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्टीन रो। अब देखिए जो ये तीन सेंटर के फंदे हैं, ये देखिए ये फोर्टीन रो में बैक साइड से सीधे आएंगे। तो देखिए यहाँ पे ये दो फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, देखिए ये पांच फंदे उल्टे आ गए। फिर धागा पीछे करेंगे और देखिए ये जो तीन फंदे सेंटर के हैं इनको हमने बैक साइड से फोर्टीन रो में सीधा बुनना है। ये प्रोसेस सिर्फ फोर्टीन रो में होगा। फिर धागा अपनी साइड। अब जो फंदे जैसे हैं उनको वैसे बुनते हुए अपनी फोर्टीन रो कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्टीन रो, अब फिफ्टीन रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। अब हमने ऐसे ही अपने पैटर्न को रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न ये बहुत ही सुंदर आ जाता है। ये देखिए आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकते हैं और बनाने के लिए भी देखिए बहुत ही आसान पैटर्न है हमारा ये। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.